हिमाचल प्रदेश की ऊंची चोटियों पर बीती शाम को बर्फबारी और शिमला में भारी ओलावृष्टि हुई। इसके बाद मंगलवार को धूप खिलने से मौसम सुहावना हो गया। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला की माने तो अगले छह सात दिन तक पहाड़ों पर बारिश बर्फबारी नहीं होगी, यानी पहाड़ों पर अगले सप्ताह मौसम सुहावना रहने वाला है। हिमाचल प्रदेश के कई भागों में बारिश बर्फबारी के बाद मंगलवार को मौसम तो खुल गया, लेकिन ठिठुरन लगातार जारी है। राज्य में चार स्थानों का न्यूनतम तापमान माइनस में दर्ज किया गया है, जबकि दो स्थानों पर तापमान शून्य डिग्री सेल्सियस तक गिर गया। केलोंग का न्यूनतम तापमान माइनस सात दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है। बर्फबारी के बाद राज्य के जनजातीय क्षेत्र शीतलहर की चपेट में है। पिछले 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान में भी उल्लेखनीय गिरावट आई है। औसत अधिकतम तापमान सामान्य से नीचे चल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार राज्य के सभी भागों में 11 दिसंबर तक मौसम साफ रहने के आसार है। हालांकि उच्च पर्वतीय एक दो स्थानों पर 11 दिसंबर को हल्की बर्फबारी हो सकती है। धूप खिलने से ठंड से कुछ राहत मिलने की उम्मीद है। आज राजधानी शिमला व आसपास भागों में भी मौसम साफ बना हुआ है। वहीं बर्फबारी के बाद नारकंडा में सैलानियों की संख्या बढ़ने की उम्मीद है। हर साल विंटर टूरिस्ट सीजन के दौरान हजारों की संख्या में सैलानी बर्फ में अटखेलियां करने के लिए नारकंडा पहुंचते हैं। बर्फबारी के बाद क्रिसमस और न्यू ईयर मनाने के लिए होटलों में कमरों की बुकिंग शुरू होने की उम्मीद है। किन्नौर और लाहौल स्पीति जाने वाले सैलानी भी नारकंडा में एक दिन का ठहराव करते हैं। बर्फबारी के बाद स्थानीय होटल और होम स्टे संचालकों को विंटर सीजन अच्छा जाने की उम्मीद है। N1Live की खास रिपोर्ट।